असाही ये मातों के लिए वो एक बहुत ही ज़्यादा हेक्टिक और स्ट्रेस्पुल डे था वो एक एलिमेंटरी बॉइ स्कूल्स का टीचर था वो अपनी क्लास के स्टूडेंट्स को हिल साइड पे एक छोटे से विलिज में ट्रिप पर लेकर जा रहा था क्योंकि वो गउन हिस्टॉरिकली बहुत एहमियत रखता था क्लास के लड़के बहुत ज़्यादा शरारती थे और अपने टीचर की कोई बात नहीं मान रहे थे असाही अट लास्ट था खार के एक सीट पर बैठ गया बचे डिसिप्लन में आने का नाम ही नहीं ले रहे थे वो बस की खिड़की से बाहर सीनरीज देखने लग गया अचानक उसकी नजर अपने पीछे वाली सीट पर पड़ी वहाँ स्टूडेंट्स एक लड़के को टीज कर रहे थे उस लड़के का नाम हाबिकी था हाबिकी एक अच्छा स्टूडेंट था लेकिन उसके बारे में स्ट्रेंज बात ये थी कि उसका क्लास में कोई भी दोस्त नहीं था असाही उस लड़के को टीज होता देखता रहा उसको बुरा लग रहा था ये सोचकर कि वो उसके लिए स्टैंड नहीं ले सकता उस लड़के को देखके उसे अपना बच्पन याद आ गया और उसको इस बात का अंदाज़ा था कि अगर उसने स्टुडेंट्स को मना किया तो वो लड़के पीचर की एपसेंस में हभीकी को और ज़्यादा टीज किया करेंगे असाही ने बस की खिड़की से बाहिर देखा तो उसे सड़क के किनारे एक गाये की डेड बॉडी पड़ी नज़र आए जो कि शायद काफी दिनों से वही पड़ी थी उसे देख किया साही को स्टुडेंट्स की अटेंशन ग्रैब करने का एक आईडी आया उसने उंची वाज में स्टुडेंट्स से कहा मुझे एक स्टॉरी का पता है क्या तुम लोग सुनना चाहोगे एक ऐसी स्टॉरी जो पहले कभी किसी ने नहीं सुनी स्टुडेंट्स ने एक दूसरे की दरफ देखा वो जानता था कि स्टुडेंट्स की इटेंशन गेन करने के लिए उनका एंटरस्ट डवेलप करना पड़ेगा ये एक ड्रावनी कहानी है उसने कहा एक ऐसी कहानी जिसको सुनाना मना है लेकिन मैं तुम लोगों को सुनाओंगा अगर तुम सब प्रॉमिस करो कि तुम ये आगे किसी को नहीं बताओगी सबी लड़के अपनी सीट्स पर बैठ थे वो अपने टीचर से स्केरी स्टॉरी सुनना चाहते थे उन्होंने हबीकी को तंग करना भी छोड़ दिया था हमें वो स्केरी स्टॉरी सुनाओ उनमें से एक लड़के ने कहा असाही ने उनकी तरफ मुस्कुरा के देखा उसने उन्हें एक आदमी योशी की स्टॉरी सुनाई जो अपनी बीवी और बेटे के साथ गाउं में रहा करता था बहुत तेज तुत्वान से उसका घर तबाह हो गया कुछ दिन भूका रहने के बाद उसने खाने और पनाह की तलाश में साथ वाले गाउं जाने का फैसला किया लेकिन वो गाउं बहुत दूर था सो अपनी बीवी और बच्चे को साथ नहीं ले जा सकता उसने उन्हें यहीं छोड़के आगे से मदद लाने का फैसला किया पास में ही उसको एक डेड काउ नजर आई उसने अपने चाकू की मदद से उस डेड काउ का पेट चीर के खोल दिया उसने बीवी और बच्चे को इसके अंदर बिठा दिया और कहा कि अगर मैं बीस तीन तक वापस ना आया तो मेरा इंतजार ना करना और कहीं और रास्ता ढूनना देन वो ठंड में उस कठिन रास्ते पर चल पड़ा भूख प्यास से लड़ता आखिर किसी तरह वो अगले गाउं तक पहुँच गया लेकिन वाँ पहुँचते साथ ही उसकी हिम्मत जवाब दे गई गाउं वाले बहुत रहम दिल और मददगार थे उन्होंने उसकी केर की और जब उसे होश आया तो वो स्टिल तेज बुखार से काम परहा था और वो हाइपो थर्मिया का शिकार हो गया और एक ऐसी कंडिशन में चला गया जहां इंसान का माइंड उसके कंट्रोल में नहीं रहता और अजीब अजीब चीजें नजर आती हैं गाउं वालों ने उसे रोकने की बहुत कुशिश की और कहा कि उसे रेस्ट करना चाहिए लेकिन वो हाथ में कुलहाडी उठाए एक ही बात पर जोर दे रहा था कि मुझे अपनी बीवी और बच्चे को ढूड़ना होगा जब वो उस जगा पहुंचा जहां उस नहीं को छोड़ा था तो उसे अपनी खराब मेंटल स्टेट में ये दिखाई दिया कि वो गाएं जिसमें वो लोग बैठे थे वो जिन्दा है और उसकी बीवी और बच्चे को निगल गई है जोशी ने कुलहाडी से उस गाएं के टुकडे टुकडे करना शुरू कर दिये और इस सब में अपनी बीवी को मार डाला लेकिन किसी तरह उसका बेटा वहां से बच गया योशी अप पूरी तरह पागल हो चुका था उसने गाएं का सिर काट कर अपने चेरे पर पहन लिया कई दिन तक वो अपने बेटे को ढूंडता रहा ये इमेजिन करके कि उसका बेटा एक मौस्टर है जिसने उसकी बीवी को मारा है लेकिन उसका बेटा एक गाउं पहुँच गया और मदद के लिए चिलाने लगा और गाउं वालों ने इकटे होकर योशी को मार डाला उसका बेटा उसी गाउं में पला बढ़ा और बड़े होकर उसने ये सारी कहाने अपनी डाइरी में लिखी लेकिन उसको रियलाइज हुआ कि एक कहानी पढ़कर उसके बच्चे और हनेवली नसल उसकी फैमिली के बारे में क्या सोचे गी ये सोचकर उसने अपनी डारी से उन पेजिस को फाड़ के फैंट दिया और वो एक दूसरे शहर चला गया असाही ने स्टोरी को एंड किया और वो ये देखकर बहुत खुश हुआ कि सबी बचों ने खामोशी से बैट कर डिसिप्लन में उसकी स्टोरी सुनी थी उसकी नजर हबीकी पर पड़ी तो वो बहुत इंटेंटली उसी की तरफ देख रहा था उसके चेहरे पर एक अजीब सी मिस्टीरियस स्माइल थी और देन उसने कहा असल में ये सब नहीं हुआ था ये गोजू की टू स्टोरी नहीं है ये सुनकर उसके क्लासमेट्स फिर से शोर करने लगी और उसका मजाग उड़ाने लगी हसाही ने खड़े होकर बच्चों को चुप करने के लिए कहा एंट बेन उसने हबीकी से पूछा तुम कैसे कह सकते हो कि ये टू स्टोरी नहीं है तुम गोजू के बरे में क्या जानते हो हबीकी मुस्कुराया उसने अपनी पॉकेट से एक पेज निकाला और हाथ में उठा कर कहा क्योंकि मेरे पास वो पेपर है जिस पर गोजू की असल कहानी लिखी गई थी अचानक उसकी आँखे एक्तम सफैद हो गई उसका चेहरा बतल सा गया था और वो उंची-उंची कहानी पढ़ने लगा वो कहानी इतनी भियानत थी कि उसके क्लासमेर्स ने बैक किया कि इस कहानी को रोक तो लेकिन हबीकी ने पढ़ना नहीं रोका वो उस्वक्त किसी अन्नोन पावर से पोजेस्ट था अगले दिन जब बच्चे घर नहीं पहुंचे तो पेरेंट्स ने मिसिंग बच्चों को ढूनना शुड़ो किया गाउं से कुछ किलोमेटर्स पहले उन्हें बच्चों की बस सड़क के किनारे उल्टी हुई दिखाई थी यह वही जगा थी जहां ट्रिप पर जाते असाही को वो डेट काव नजर आई थी मदद के लिए पुलिस को बुलाया गया स्कूल टीचर्स और बच्चों की डेट बॉर्डिस मिली जो के बहुत ही अजीब कंडिशन में थी उन सब के मूँ से ज़ाग निकल रही थी सब मर चुके थे सिवाए एक के हबीकी अपनी सीट के पास बैटा था और स्टिल मुस्कुरा रहा था गोजू की असल कहानी तारीख के पनों से गाइब हो चुकी है कोई नहीं जानता के असल कहानी क्या थी जिस जिस नहीं ये कहानी सुनी वो इसे बताने के लिए जिन्दा ही नहीं बचा